Welcome back. आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे 2023 सेट बी देखेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग सेट ए का देखे थे, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कक्षा बारहवीं विषय रसायन शास्त्र का सेट बी देखेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ पुराना वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आया होगा और आगे मैं इसी तरह से 22 का भी बनाऊंगा। आप लोग channel को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि आपको सारे वीडियो अपडेट मिलते रहे। पहला प्रश्न है इसमें, ठोस साल से आप क्या समझते हैं? बहुत सिंपल उत्तर है, वह कोलाइडी तंत्र जिसमें परिक्षेपण माध्यम और परिक्षिप्त प्रवस्था दोनों ही ठोस होते हैं, ठोस साल कहलाते हैं। उदाहरण के लिए रूबी कांच, मोती इत्यादि। सेकंड प्रश्न है, फ्रियान वन टू का अणुसूत्र एवं आईयूपीएसी नाम क्या है? उत्तर है, फ्रियान वन टू का अणुसूत्र होता है C C L two F two होता है और इसका आईयूपीएसी नाम होगा डाइक्लोरो डाइफ्लोरोमेथेन होता है। नेक्स्ट प्रश्न है, दिया हुआ स्ट्रक्चर है उसका आईयूपीएसी नाम बताना है। तो इस स्ट्रक्चर का आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर एल्कोहल तरफ से होगा, जहां OH ग्रुप है, मतलब हम लोगों के अपने हिसाब से देखें तो राइट साइड से होगा। तो इसके बेसिस पर नाम हो गया इसका two three dimethyl pentane one ol होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, फेलिंग विलियन ए क्या है? उत्तर है, कॉपर सल्फेट का क्षारीय विलयन फेलिंग विलयन ए कहलाता है। अब कॉपर सल्फेट को अगर हम क्षार में, जैसे यहाँ क्षार के रूप में हम लोग ले रहे हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसमें डिसॉल्व कर देते हैं तो जो विलयन बनेगा वो फेलिंग विलयन ए कहलाता है। क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को देखना था इसमें, आवश्यक अमीनो अम्ल का एक उदाहरण दीजिए। ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है ए और सेट बी दोनों में, वेलिन और हिस्टिडीन है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धनात्मक एवं ऋणात्मक विचलन वाले अनादर्श विलयन में कोई दो अंतर लिखिए। तो धनात्मक और ऋणात्मक वाले में पहला अंतर है, इन विलयनों के आंशिक दाब राउल्ट के नियम द्वारा परिकल्पित मान से अधिक है तो धनात्मक, कम है तो ऋणात्मक होगा। धनात्मक वाले में एंथैल्पी परिवर्तन पॉजिटिव होगा, इसमें निगेटिव होगा। आयतन परिवर्तन इसमें पॉजिटिव होगा और इसमें निगेटिव होगा। धनात्मक नाम ही दिया हुआ है, मतलब सारे चेंजेस पॉजिटिव होगा, ऋणात्मक में सारे चेंजेस निगेटिव होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्ध आयुकाल ज्ञात कीजिए जब वेग स्थिरांक दो मिनट इनवर्स है।
तो उत्तर हम लोग सबसे पहले इसका फार्मूला लिख लेंगे। दर जो दिया हुआ है के is equal to two minute, अर्धायु काल का सिंपल फार्मूला है T half is equal to शून्य दशमलव छः नौ तीन बटे दो। तो यहाँ से इसका आंसर निकल जाएगा। केवल के की वैल्यू हम लोग यहाँ पर रख रहे हैं, ठीक है। जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्रोजन कमरे के ताप पर कम क्रियाशील है क्यों? उत्तर लिखना है, नाइट्रोजन परमाणु का आकार छोटा होता है जिसके कारण दो परमाणुओं के बीच प्रबल पी पाई पी पाई अतिव्यापन के कारण एक ट्रिपल बॉन्ड त्रिबंध का निर्माण होता है, अतः नाइट्रोजन कमरे के ताप पर कम क्रियाशील होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न अभिक्रिया में बनने वाले उत्पाद का नाम व सूत्र लिखे। तो रिएक्शन है नाइट्रोबेंजीन की अभिक्रिया हम लोग करा रहे हैं हाइड्रोजन से और पीडी की उपस्थिति में। अब चयन अभिक्रिया है, क्वेश्चन रिपीटेड है, सेट ए में भी दिया गया है। तो इसमें हम नाइट्रोबेंजीन का अगर अपचयन करा रहे हैं एच टू के थ्रू पीडी की उपस्थिति में तो एनिलीन बनता है, जैसा कि पहले सेट में देख चुके हैं। सिंपल है, आंसर इसमें एनिलीन है जो मेन प्रोडक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को इसमें देखना है, बेंजीन डाई एजोनियम क्लोराइड को बेंजीन में कैसे परिवर्तित करेंगे? केवल समीकरण लिखना है। उत्तर है, सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, बेंजीन डायोजेनियम क्लोराइड लेंगे, उसको हम लोग क्या करते हैं, हाइपोफॉस्फोरस अम्ल के साथ जल की उपस्थिति में और कॉपर की उपस्थिति में अगर हम रिएक्शन कराएंगे तो बेंजीन अलग हो जाएगा, फास्फोरिक अम्ल अलग बनेगा और नाइट्रोजन अलग हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक निश्चित ताप पर शुद्ध विलायक का वाष्पदाब शून्य दशमलव आठ पाँच शून्य बार है। एक अवाष्पशील वैद्युत अनपघट्य विलेय के 500 मिलीग्राम को उनतालीस दशमलव शून्य ग्राम विलायक, मोलर द्रव्यमान दिया हुआ है अठहत्तर ग्राम मोल इनवर्स में मिलाने पर प्राप्त विलयन का वाष्पदाब जो दिया हुआ है, तो इसको सिंपल सॉल्व कर सकते हैं। पहले जो जो दिया है उसको मेंशन कर लीजिए। शुद्ध विलायक का दिया हुआ है पी ए नॉट करके शून्य दशमलव आठ पाँच करके, और विलयन में उपस्थित विलायक का दिया है, मोलर द्रव्यमान दिया हुआ है, वेट जो मिलाए हैं विलेय वो 500 मिलीग्राम है, तो उसको ग्राम में कन्वर्ट करेंगे और फिर फार्मूला को में पुटअप कर देंगे। सारे फार्मूला में जब पुटअप करेंगे इसको पी ए वाले में, तो ये आपका एम बी की वैल्यू जो रहेगा ये बहुत सिंपल तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। वो थर्टी नाइन थर्टी नाइन कट जाएगा तो वन अपॉन एम बी रहेगा। रिवर्स करेंगे तो आठ सौ पचास बटे पाँच आएगा, इसको और सिंप्लीफाई करेंगे तो आंसर एक सौ सत्तर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन था, अभिक्रिया की कोटि से आप क्या समझते हैं? द्वितीय कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की इकाई लिखिए।
तो आंसर है किसी अभिक्रिया की कोटि उन समस्त घातों का योग है जिन्हें अभिक्रिया की प्रेक्षित दर को दर्शाने के लिए दर नियम समीकरण में सांद्रता पदों पर लगाया जाता है। मतलब अगर कोई अभिक्रिया एक हाइपोथेटिकल लें तो दर जो रहता है d x upon d t इस तरह से, तो के सांद्रता ए, सांद्रता बी और सांद्रता सी, इनमें एक घात पी क्यू आर है, तो अभिक्रिया की जो कोटि होगी वो सभी घातों को जोड़ देंगे तो एन बराबर आ जाएगा P plus Q plus R होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और इसमें हम लोग को जो निकालना था यूनिट, तो d x upon d t is equal to K A square द्वितीय कोटि के लिए, तो यहाँ से के का हम लोग ट्रांसफ़र करके वैल्यू निकाल लेंगे, सारे यूनिट रख देंगे, मोल प्रति लीटर कट रहा है, एक एक कट जाएगा, और फिर जब रिवर्स जाएगा तो मोल इनवर्स हो जाएगा और लीटर लीटर में रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समांगी उत्प्रेरण से क्या समझते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। उत्तर है, समांगी उत्प्रेरण वे रासायनिक अभिक्रिया जिसमें क्रियाकारक, क्रियाफल और उत्प्रेरक एक ही प्रावस्था में हो, जैसे गैस है तो गैस ही रहेगा, ठोस है तो ठोस हो, तो ऐसे कंडीशन में हम समांगी उत्प्रेरक अभिक्रिया कहलाते हैं। जैसे उदाहरण दिया, सल्फ्यूरिक अम्ल के निर्माण की शीर्ष कक्ष विधि में प्रयुक्त अभिकारक और उत्प्रेरक, जैसे उत्प्रेरक एनो है, एवं क्रियाफल सभी गैसीय अवस्था में है, तो इसे समांगी कहेंगे। जैसे एस ओ टू गैस है, ऑक्सीजन गैस है और एन ओ जो गैस है, प्रोडक्ट जो बन रहा है एस ओ थ्री वो भी गैस है, सभी एक ही प्रवस्था में है, तो इसको समांगी उत्प्रेरण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कापर धातु के दो अयस्कों के नाम, सूत्र, कोई एक उपयोग लिखिए। तो पहला है क्यूप्राइट या रूबी कापर बोलते हैं, सी यू टू ओ, और दूसरा है कापर ग्लांस या कैल्फोसाइड बोलते हैं, ये सी यू टू एस है, तो क्यूप्रिक सल्फाइड और क्यूप्रिक ऑक्साइड है वो। उपयोग है विद्युत तार, जल एवं भाप के लिए पाइप बनाने में, और दूसरा है मिश्र धातु जैसे पीतल है, कांसा है, जर्मन सिल्वर आदि बनाने में भी कापर धातु के अयस्कों का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर हैलोजन यौगिक जिसमें एक्स एक्स फाइव प्रकार का एक उदाहरण बताना है जिसमें दोनों हैलोजन रहेगा, और दूसरा है नियान के दो उपयोग लिखिए। तो पहले उत्तर हम लोग फर्स्ट वाला देखते हैं, अंतर हैलोजन यौगिक जिसमें एक्स एक्स फाइव टाइप का लेना है, तो ये है सी एल एफ फाइव, और दूसरा है इसमें नियान के दो उपयोग। तो पहला है विसर्जन ट्यूब तथा प्रदीप्त बल्बों में विज्ञापन प्रदर्शन हेतु किया जाता है। दूसरा है नियान बल्बों का उपयोग वनस्पति उद्यान तथा ग्रीन हाउस में किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, सल्फर के ऑक्सी अम्लों के नाम और संरचना सूत्र लिखिए। कोई भी तीन ऑक्सी अम्ल लेना है तो बहुत सिंपल हम लोग इसको ड्रॉ कर सकते हैं, जैसे सल्फ्यूरस है, सल्फ्यूरिक अम्ल है और thiosulfuric. H two S O three, H two S O four और H two S two O three. पहले और लास्ट में केवल एक सल्फर का अंतर है, ये बस ध्यान रखिएगा। बीच वाले में जो रहेगा वो सल्फ्यूरिक तो पता ही रहता है, संरचना बहुत सेम जैसे रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न उपसहसंयोजी यौगिकों के आईयूपीएसी नाम लिखे। तो पहला है P T C L four two minus, दूसरा है इसमें C O N H three six है और सी एल थ्री रहेगा। नेक्स्ट है इसमें K F E C N, K three F E C N six है। तो पहला हम लोग फर्स्ट का उदा लिखते हैं नाम, जिसमें पहला है P T C L four, नाम हो जाए टू माइनस, तो नाम हो जाएगा टेट्राक्लोरोप्लेटिनेट टू आयन हो जाएगा। सेकंड इसमें हम लोग देखते हैं C O N S three six और थ्री, तो इसका हो जाएगा हेक्सा एमीन कोबाल्ट थ्री क्लोराइड हो जाएगा। नेक्स्ट हम लोगों को देखना है K three F E C N six का, तो पोटेशियम हेक्सा साइनोफेरेट थ्री हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या होता है जब केवल रासायनिक समीकरण लिखिए, तो और मुख्य उत्पाद का नाम लिखना है। तो पहला है प्रोपीन पर हाइड्रोब्रोमिक अम्ल की क्रिया कराते हैं, दूसरा है मेथिल ब्रोमाइड की मैग्नीशियम धातु के साथ शुष्क ईथर की उपस्थिति में क्रिया कराते हैं। पहला है प्रोपीन पर हाइड्रोब्रोमिक, ये हाइड्रोबोरेशन अभिक्रिया है जिसमें प्रोपीन पर एच बी आर की अभिक्रिया करते हैं तो ये ब्रोमीन जो रहता है वो मतलब निगेटिव पार्ट उस हाइड्रोजन पर, कार्बन पर जाएगा जिसमें कम हाइड्रोजन रहेगा, हाइड्रोबोरेशन है मतलब ब्रोमिनेशन का है। और दूसरा है अगर मेथिल ब्रोमाइड पर मैग्नीशियम की शुष्क ईथर पर करते हैं तो ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बनता है, C S three M G B F. Grignard अभिकर्मक बनाने की रिएक्शन है ये, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन, अक्सर पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक से एलिफैटिक प्राथमिक एल्कोहल कैसे प्राप्त करोगे, केवल समीकरण देना है। दूसरा है समीकरण को पूर्ण कीजिए, एक इक्वेशन दिया हुआ है, देखिए इक्वेशन है फिनॉल की हम लोग अभिक्रिया करा रहे हैं ब्रोमीन के साथ, तो जल भी रहेगा और इसके बाद जो प्रोडक्ट बनेगा ये बताना है। नेक्स्ट है निम्न परिवर्तन कैसे करेंगे, बेंजिल क्लोराइड से बेंजिल एल्कोहल, केवल समीकरण देना है। तो सबसे पहले हम लोगों को फर्स्ट है ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक की जो रिएक्शन है, अगर हम इसको फॉर्मल्डिहाइड से करें तो एक मिडिल प्रोडक्ट बनता है और इसका जल अपघटन कर दें तो फिर प्राथमिक एल्कोहल बन जाता है, क्योंकि इसमें MgCl जो रहता है वो O से रिएक्ट करेगा और यही O वाले पार्ट से हाइड्रोजन जुड़ेगा और वो अलग हो जाएगा। नेक्स्ट है ब्रोमीन की अगर क्रिया करते हैं तो ब्रोमिनेशन में जो आर्थो पोजीशन है और पैरा पोजीशन इस पर अटैक होगा तो टू फोर सिक्स ट्राई ब्रोमोफिनाल बनेगा, फिनाल पे अगर रिएक्शन करा रहे हैं तो। नेक्स्ट है अगर हम बेंजिल क्लोराइड का जलीय अपघटन कर दें तो फिर बेंजिल एल्कोहल बन जाता है सोडियम की उपस्थिति में। NaCl इसमें रिलीज हो जाएगा, बाहर आ जाएगा और OHCl के जगह जुड़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है पॉलीसेकेराइड से आप क्या समझते हैं, कोई दो उदाहरण देना है और विटामिन सी की कमी। तो आंसर है पॉलीसेकेराइड। ये जल अपघटन पर सेकेराइड के अनेक अणु 100 से 1000 इकाइयाँ उत्पन्न करते हैं, जैसे स्टार्च, सेलुलोज, ग्लाइकोजन, ये है। पॉलीसेकेराइड का एक नॉर्मल फार्मूला है C six H ten O five और एन है। एन की संख्या जो रहता है वो हजारों तक हो सकता है। इसका जल अपघटन करेंगे तो एन की जितनी संख्या रहेगा उतनी यहाँ पर मोनोसेकेराइड, जैसे 1000 है तो 1000 मोनोसेकेराइड यहाँ पर रिलीज होगा, 100 है तो 100 मोनोसेकेराइड मतलब C six H twelve O six मुक्त होगा और जो संख्या रहेगा वो लगभग बराबर रहेगा और उतने उससे एक कम एच टू ओ रिलीज होगा। विटामिन सी की कमी से स्कर्वी और अस्थियों का भंगुर होना ये रोग उत्पन्न होता है। निम्नलिखित बहुलकों के एकलक का नाम लिखिए। तो पहला है इसमें प्राकृतिक रबर है, दूसरा जो दिया है नियोप्रीन है और तीसरा है पीवीसी। तो बहुलकों के नाम के लिए पहला है प्राकृतिक रबर जिसका नाम है आइसोप्रीन, दूसरा है नियोप्रीन, इसका एकलक है क्लोरोप्रीन और तीसरा पीवीसी, तो इसका तो वाइनिल क्लोराइड है, पॉलीविनाइल क्लोराइड पूरा नाम है पीवीसी का, इसके बेसिस पर। नेक्स्ट है पीड़ाहारी कारी, पीड़ाहारी से आप क्या समझते हैं, किन्हीं दो पीड़ाहारी औषधि के नाम लिखिए। बहुत सरल है। पीड़ाहारी वे औषधि जो पीड़ा दर्द को दूर करने में सहायक होता है, पीड़ाहारी कहलाते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, जैसे नारकोटिक, इस समूह के औषधि पीड़ाहारी को, पीड़ा को दूर करने के साथ साथ कुछ साइड इफेक्ट जैसे निद्रा आना, संज्ञा विहीन या चेतना शून्य हो जाना, बेहोशी होना, ये सब है। उदाहरण मार्फिन, कोडिन, हेरोइन, ये सब आता है। नॉन नारकोटिक, इसमें ज्वर में जो ताप रहता है वो कम करता है और फिर पीड़ा को भी दर्द, जैसे एस्प्रिन, पैरासीटामॉल, इसमें साइड इफेक्ट ज़्यादा नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो 23, 24, 25, 26 है वो पुराने वीडियो से देख लेंगे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और ये जो सेट है लगभग कंप्लीट हो गया है।
आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आप लोग इतने देर तक देखे या लास्ट तक देखे, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और channel को आगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको अपडेट मिलते रहे नए वीडियो की, और दूसरों तक शेयर ज़रूर करें ताकि उनको भी ये।